आज मैं आपसे नजर दोश के बारे में जानना चाहती हूं अक्सर हम कह देते हैं कि हमारे काम को या हमारे बच्चे को या किसी को भी नजर लग गई है तो क्या वाकई में नजर लगती है जी आईए दर्श को एक भहुत खूबसूरस सा एपिसोड आपको सुनाया जाए नजर लगती है या नहीं दोने बाते हैं आप मेंसे सिर्फ मिरस रखके बैठे रहते हैं जरासी नजर लगी नहीं मिरस मुख डालो ऐसे भी बहुत लोग होते हैं कॉंट्रोवर्सी तो पैदा होती है सब्जेक्ट में क्या नजर लगती है या वास्तम में नजर नहीं लगती है क्या वास्तम में नजर होती है नजर होती है या नहीं होत इस पक्ष के उपर थोड़ा सा जोर देते हैं आप ध्यान से आज का अपिसोड सुने एदर उदर ना जाएं ध्यान से सुने समझ में आएंगी कुछ बात हैं आपको हमें उम्मीद है देखो सास्त्रों में और बहुत सारी जगह में यह बात पाई गयी है कि नजर होती है जमाने से आपकी मम्मी जी, आपकी नाणी जी, आपकी काकी जी, दादी जी जो आप छुटबन में छोटे से थे न, तो आपके माथे पर एक दिठोना लगाया जाता था काला तिलक लगाया जाता था क्यों साब बच्चे को नजर न लग जाए किरसन जी की बाल लिलाओं में भी हम देखें सूरदाज जी का वर्णा देखें हम तुलसी दाज जी ने तो राम जी के उपर बहुत लिखा है लेकिन कहीं ने कहीं हम सूरदाज जी को देखें रस्खान लेकिन जब वो मानवे रूप में आते हैं मा के लिए बच्चे किया चाहिए भगवान है या कोई भी तो कहने का भाओ मा का लाल कैसा भी क्यों ना हो कितना भी क्यों ना हो कितना भी कुरूप क्यों नहों लेकिन माँ जब उसे अपने आचल में लेट आती है लोड़ी देखर के सुनाती है तो मेरा सुन्दर मेरा लाल मेरा सलोना दूसरे को पतंद आये नहीं लेकिन माँ की आख से पूचिएगा कि उसके बच्चे का खुबजूरती गावयान उसकी माँ से सुर्दाजी ने कितना सुन्दर वर्णन किया भगवान श्री किर्शन के वाल्यकाल का आखे नहीं थी देख नहीं पाते थे लेकिन ने जाने कौन से चित्रों से देखा भगवान श्री किर्शन के सब रूप को कितना सुन्दर चित्रन किया है उनके बाल्य रूप का जब किसी भी शोरूम से बाहर निकलती हैं चाहें आपके ट्रक हों कुछ भी हो उसके पीछे भी काला जूता काली रिबन लटका दी जाती है और शायद ही कोई ट्रक हो जिसके पीछे लिखना ने लिखाना मिले बुरी नजर वाले तेरा मुझ काला तो इतनी सारी चीजे कहां से आ गई हमारे समाज में ऐसे कैसे हो गया तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कहीं तो कुछ है अब एक उधारन और देता हूं कई बार आप आईने के सामने अपने आपको तराश्रय होते हैं और आपको लगता आज आप बहुत अच्छे लग रहे हैं आज आप बहुत सेंस बहुत अच्छी है आज आपको सब कुछ बहुत अच्छा है लेकिन बस इतना कहानी सब कुछ बुरा सा होने लगता आपको फिबर साने लगता कुछ-कुछ हो जाता कई बार आपको कोई टोक देता है अरे क्या बात है आपको तो बहुत अच्छा काम चल रहा है अरे क हमें ये सोचने पर आमादा कर देती हैं कि वास्तों में कहीं न कहीं नजर तो लगती है अब किन लोगों को सबसे ज़्यादा नजर लगती है आईए आज आपको पहली बार टेलीविजन के इत्यास में हम बताते हैं किन लोगों को सबसे ज़्यादा नजर लगती है नमबर ए विपरीत होंगे या तो दाइं भागेंगे या भाएं भागेंगे ऐसी अवस्था यदि किसी प्राड़ी के साथ है तो उसको नजर बहुत लगेगी हसते हुए जिन लोगों के गाल में गड़े बढ़ जाते हैं उस व्यक्ती को बहूत नजर लगती है जो व्यक्ती अक्सर हस ास्ते हस्ते रो पढ़ता हो। कईज बार आपकी हसी वी ऐसी होती है वह रोने में तब्दील हो जाती है आप कि इसी खुसकबरी को सुनते हैं आपकी आँखों से आशु जर जर बैने लगते हैं तो जो व्यक्ती ब Lexus लूँ जो बच्छे को इण पत्थर च्णा चुर हो जाते हैं जब किसी को नजर लगती है पत्थर के दो हिस्सें हो जाते हैं जनाब जब नजर लगती है बहुत सारे उधारण में आपको दे सकता हूं। अब हम इस नजर को दूर कैसे करें क्या नजर को दूर करने का कोई सरल उपाय है आईए जानते हैं जब कभी किसी व्यक्ति को बार बार नजर लगती हो आपको बार बार नजर लगती हो आपके वस्त्रों को नजर लगती हो आपके रूप को नजर लगती हो आपके काम को नजर लगती हो आपके धन को नजर लगती हो ऐसी इस्तिती में आप दो कपूर की केमफर की छोटी छोटी ठिक्टी ले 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 और कपूर के साथ थोड़ी सी आप गंधक ले ले अलग से गंधक रख ले और गंधक के साथ साथ थोड़ी सी आप अजवाइन के द दिया जाया जिस स्थान पर बार-बार नजर लगती हूँ नजर आपको दूर होती नजर आएगी दूसरी बाद सरसों के दाने ले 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 पीली सरसों ले ले और पीली सरसों किसी कटोरी में अपने सामने रख ले पांच बार बजरंग बान पढ़ दीजिएगा जनाव शनीवार के दिन उसके बाद उस पीली सरसों को अपने उद्धियों को इस्थल पे अपनी दुकान पे इधर उदर हलका हलका बखेर दें हनमान जी का ध्यान करते हुए आपके उद्धियों की आपके काम की फैक्टरी की रहस्तिना की उसकी नजर उतर जाएगी अब हम करते हैं बच्चे को नजर लग जाती है आपकी दे को नजर लग जाती है आपके शरीर को नजर लग जाती है कैसे उतारे एक स्पून लेने लंबे वाला और स्पून में एक बड़ा सा बताशा रख दें उस बताशे को हलका सा बीच में से तोड़ दें और जहां से वहाँ पर आप कपूर की छोटी सी टिक्की रखें यानि के कैमफर का चोटा सा टुकडा रखें और जिस व्यक्ति को नजर लगी है बच्चा है बड़ा है कोई भी है उसके उपर से साथ बार उतार करके दो लॉंग जलते हुए कपूर के बीच में डाल दें और बच्चा है तो उसको कहें बेटा देखो वह फ्लेम जो उटती रहे उसको वच्चा देखे बड़े को लगी है तो उसको देखे तब रित आपकी नजर उतरेगी और एक लास्ट उपाहे नजर उतारने का और सुन लें रूई की कोटन की लंबी सी बत्ति बना लें इतनी लंबी बना ल लें सरसों के तेल में डिप करने के बाद हाथ पे रखके साथ बार उस व्यक्ति को अराम से लेटा करके उतार दीजेगा किसी भी मंत्र को किसी भी चीज को पढ़ते हुए किसी भी मजभब से आप जुड़े हों जो आप पढ़ते हुए उसको पढ़ते हुए उतार दीजीग उसके बाद उस पानी को कहीं भी एक तरफ फैक दें किसी के पहर में आए क्योंकि किसी का नुक्सान कभी नहीं करना चाहिए अपने सिंक में डाल दें कहीं भी डाल दें एक तरफ उस पानी को बखेर दें बहुत सारे उपाएं हैं दर्शुको आपकी हर समस्या के समाधान के आप ऐसे ही हमारे कारिकरम को यूट्यूब पर भी देखिएगा और जहां जहां आपको मुखा मिलता है वहां हमाँ आप देखिएगा आपको हम हमेशा कोचिस करेंगे कि ज्यानवर्दक बातने और जीवन की समस्याओ के समाधान की आती है तो उसके लिए आप शर्मा जी का माग दर्शुन प्राप्त कर सकते हैं विक्तिका तो पर अगर मुलाकात करना चाहते हैं तो परसनल अपॉंट्मेंट ले लिजेगा या फिर आप कहीं दूर दराज रहते हैं मुलाकात कर पाना अभव नहीं हो पा रहा है तो ऐसे मैं आप कॉल अपॉंट्मेंट लेने संस्थान में संपरसादने का समय रहेगा सुबह 10 से श्याम छे बज़े के बीच में अब चलने की दीज़े ज्वाजत नमस्कार मैंने एक राट सोपन में अपने आपको विद्वार रूप में देखा तो मैं वह डर गई कि मेरा आज क्या होगा तो आपके दुवारा बतायागा कि जिस दिन अपने बूरा सोपन देखो उस दिन ओम नमस्शिवाय का जाप करते रहो तो मैं दिन भर अपना ओम सर्च केंज C3 Ground Floor Ashoka Niketan नियर Yojna Vihag, Delhi 92. Website www.prof.dharmendra-sharma.in Facebook Prof Dharmendra Sharma Twitter At the rate Prof Dharmendra WhatsApp number 098-111-4594